नमस्कार दोस्तों, आज हम जानने वाले हैं कि vasiyat Ladne ki Samay Seema क्या है। मान लीजिए वसीयत के संबंधित कोई मामला है और उसमें कोई लड़ना चाह रहा है, केस लड़ना चाह रहा है या उसके खिलाफ कोई कुछ करना चाह रहा है, तो उसकी समय सीमा क्या है, तो आज हम इसके बारे में जानेंगे। सामान्यतया जो है वसीयत की वैधता को चुनौती देने के दावों में कोई समय सीमा नहीं है। यानी कि जनरली जो है वसीयत की वैधता को चुनौती देने के लिए कोई समय सीमा नहीं है। फिर भी यदि कोई व्यक्ति अपना दावा लाने में देरी करता है, फिर भी यदि कोई व्यक्ति अपना दावा लाने में देरी करता है तो अदालत यह मान सकती है, दावा लाता है, यानी कोई व्यक्ति अपना दावा लाने में देरी करता है तो अदालत यह मान सकती है कि इस देरी के परिणाम स्वरूप जो है, इस देरी के परिणाम स्वरूप वह व्यक्ति, इस देरी के परिणाम स्वरूप वह व्यक्ति उस दावा लाने का हकदार नहीं है। यानी कि अगर वो देरी करता है, केस चल रहा है, वहाँ पे प्रेजेंट नहीं करेगा, तो ऐसा मान लिया जाएगा कि वह व्यक्ति उसका हकदार नहीं है और जो पहले से जिसने वसीयत करा लिया है वही उसका वास्तविक हकदार है और उसको प्राप्त हो जाएगा। तो उम्मीद है दोस्तों वसीयत के बारे में अगर आपको कुछ अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। थैंक यू, धन्यवाद, नमस्कार।